Hello everyone and welcome to BHU Pathshala. GK and GS की जो एक सीरीज़ चल रही है जिसमें हम टॉप 700 MCQs को डिस्कस कर रहे हैं, उसकी ये सेकंड वीडियो लेक्चर है। मैं हूं आदित्य सिंह और आपका बहुत बहुत स्वागत है BHU पाठशाला के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म में। बिना किसी डिले के हुए सीधे हम अपने पहले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। उससे पहले हम ये जान लें कि ये जो सीरीज़ चल रही है बिल्कुल बाइलिंगुअल है और उसी के साथ साथ इसका पीडीएफ जो है आपको BHU पाठशाला ऐप पर प्रोवाइड करा जा रहा है। और इसी के साथ साथ आप ये भी जान लीजिए कि जो भी क्वेश्चन आपको बताया जा रहा है वो सारे क्वेश्चंस को आप बिल्कुल नोट करके रखिए, बिल्कुल दिमाग में बिठा करके रखिए। और जो भी आपको क्वेश्चन दिया जा रहा है कि आप उसका आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में करें, तो उसका आंसर आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में करें। पिछले वीडियो का आंसर कुछ लोगों ने किया था और बहुत बेहतर आंसर दिया है, तो इसके लिए मैं उनके जो भी एफर्ट्स हैं उनको मैं अप्रिशिएट करता हूँ। तो चलिए आज के हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए, हमने 20 क्वेश्चंस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और आपको पता होगा ऑलरेडी कि यहाँ पे हम GK and GS में यहाँ पे बायोलॉजी कवर कर रहे हैं, करंट अफेयर्स कवर कर रहे हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिक्स, सारी चीज़ें हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं। तो यहाँ पे आज कुछ आपको साइंस के क्वेश्चन दिखेंगे, यानी जनरल साइंस के बायोलॉजी से रिलेटेड। उसके बाद आपको कुछ करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो आइए आज का पहला प्रश्न देखते हैं, यानी कि बीसवें प्रश्न के बाद इक्कीसवां प्रश्न। तो आज का हमारा ये प्रश्न है, ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि night blindness is due to the deficiency of vitamin. हमसे प्रश्न यह पूछ रहा है कि रतौंधी जो रोग होता है वह किस विटामिन की कमी के कारण होता है। तो जो रतौंधी रोग होता है वह किस विटामिन की कमी के कारण होता है, तो वो होता है विटामिन ए। ठीक है, वो क्या एग्जैक्ट आंसर होगा, vitamin A will be the correct answer. ये आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। अब देखिए विटामिन ए यानी कि इसका केमिकल नेम क्या होगा, तो इसका केमिकल नेम होगा आपका रेटिनॉल। ठीक है, केमिकल नेम क्या होगा आपका, रेटिनॉल। और मैंने आपको, आप सब लोगों को बोला हुआ था कमेंट बॉक्स में लिखने के लिए प्रीवियस वीडियो में, तो आपने लिखा है, बहुत अच्छी बात है। और इसी के साथ साथ विटामिन डी का क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा कैल्सीफेरॉल। ठीक है, और उसी के साथ साथ विटामिन बी सिक्स का क्या हो जाएगा, पायरिडॉक्सिन हो जाएगा। और विटामिन बी सेवन का केमिकल नेम क्या हो जाएगा, बायोटिन। और विटामिन के का जो यहाँ पे केमिकल नेम है वो क्या हो जाएगा आपका, तो वो हो जाएगा फाइटोनाडियोन। ठीक है, फाइटोनाडियोन जो है वो विटामिन के का केमिकल नेम हो जाएगा। आइए अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है कि which is the best source of vitamin E. Vitamin E का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है। तो आप सब ऐड आता है एडवर्टीजमेंट में सुना होगा आपने कि बालों के लिए आलमंड हेयर ऑयल का आप यूज़ करें, वो बहुत बेहतर होता है, ऐसे करके आपने सुना होगा। तो उसी से आप बिल्कुल ध्यान में रखिए कि आलमंड जो होता है वो विटामिन ई का बहुत बेस्ट या कह लें बहुत अच्छा स्रोत होता है। अब ये आपको जान के रखना है। और ऑप्शन में आपको यहाँ पे ऑरेंज मिल रहा है। ऑरेंज जो है वो किस चीज़ का है, ऑरेंज जो है वो विटामिन सी का एक बहुत बेस्ट सोर्स है। और उसके बाद आप यहाँ यहाँ पे मीट दिख रहा है आपको, तो मीट में क्या मिलता है आपको, विटामिन बी सिक्स मिलेगा, विटामिन बी सिक्स मिलेगा और उसी के साथ साथ विटामिन बी ट्वेल्व भी आपको मिलता है, ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व भी आपको वहाँ पे मिलता है। और इसी के साथ साथ आयरन और नियासिन भी आपको मीट में मिलता है। कैरेट जिसे गाजर कहते हैं वो किसका एक इंपॉर्टेंट सोर्स है, तो वो विटामिन ए का एक इंपॉर्टेंट सोर्स है। ये आपको चीज़ें बिल्कुल पता होनी चाहिए। अब हम अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है deficiency of vitamin D in children causes, यानी कि बच्चों में विटामिन डी की कमी के कारण क्या होता है, यानी कौन सा रोग होता है। तो देखिए आपको ऑप्शन दिख रहा होगा स्क्रीन पे, और यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं, रिकेट्स, बेरी बेरी, एनीमिया और स्कर्वी। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, आप सबको पता भी होगा। तो इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होना चाहिए, रिकेट्स होना चाहिए, ठीक है। बच्चों में क्या होता है, रिकेट्स होता है विटामिन डी की कमी के कारण। और विटामिन बी वन की कमी के कारण क्या होता है, बेरी बेरी होता है। और एनीमिया किसके कमी के कारण होता है, ये किसके कमी के कारण होता है, ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। वो आयरन की कमी के कारण होता है, ठीक है, या उसे आप फोलिक एसिड भी कह सकते हैं। अब देखिए ये आपको जानना ज़रूरी है कि स्कर्वी जो है वो किस विटामिन की कमी के कारण होता है, तो ये होता है विटामिन सी की कमी के कारण। तो ये सारे फैक्ट्स आपको बिल्कुल जान के रखने हैं। आइए अब हम अपने अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। हमारा ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, which of the following is vitamin E. ठीक है, हमसे प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि यहाँ पे आपको केमिकल नेम दिया हुआ है स्क्रीन पे और आपको ये बताना है कि कौन सा इसमें विटामिन ई का केमिकल नेम है। तो देखिए जो आपका एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका क्या होगा, टोकोफेरॉल, ठीक है। टोकोफेरॉल जो है वो विटामिन ई का केमिकल नेम है। और रेटिनॉल मैंने आपको ऑलरेडी बताया ये विटामिन ए का क्या है, ये केमिकल नेम है। और कैल्सीफेरॉल जो है वो किसका केमिकल नेम है, तो वो है विटामिन डी का। और इसी के साथ साथ आप ये भी जानिए कि थियामीन जो है वो विटामिन बी वन का, किसका, विटामिन बी वन का ये क्या है आपका केमिकल नेम है। तो ये सारे फैक्ट आपको क्लियर हो चुके होंगे। हम अपने अगले प्रश्न पर चलेंगे, which vitamin is also known as vitamin B two. अब देखिए किस विटामिन को विटामिन बी टू के नाम से भी जाना जाता है, riboflavin, thiamine, niacin, none of these. तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होना चाहिए, राइबोफ्लाविन, ठीक है। राइबोफ्लाविन को जो है वो विटामिन बी टू के नाम से भी जाना जाता है। अब ये क्या है, राइबोफ्लाविन जो है ये किसका केमिकल नेम है, किसका, विटामिन बी टू का वो केमिकल नेम है। अब देखिए मैंने आपको थियामीन के बारे में बताया कि थियामीन जो है ये बी वन का केमिकल नेम है और नियासिन जो है ये किसका नेम है, बी थ्री का, ठीक है। ये किसका केमिकल नेम है, बी थ्री का। तो आपको ऑलरेडी बी वन किसका हो गया, बी वन का थियामीन हो गया आपका केमिकल नेम, बी टू का केमिकल नेम राइबोफ्लाविन हो गया और बी थ्री का केमिकल नेम क्या हो गया आपका, तो बी थ्री का आपका होगा नियासिन। तो ये सारे आपको फैक्ट क्लियर होना चाहिए। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। हमारा ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है आपका, main function of leaf is, यानी कि जो पत्ती होती है उसका मुख्य कार्य क्या होता है। तो manufacture of good, sorry manufacture of food यानी भोजन का निर्माण, एक्सचेंज ऑफ गैसेस गैसों का आदान प्रदान, नर्व इम्पल्स कंडक्शन तंत्रिका आवेग चालन। देखिए तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होना चाहिए, मैन्युफैक्चर ऑफ फूड यानी कि भोजन का निर्माण जो है वो एग्जैक्ट आंसर होना चाहिए। अब क्यों एग्जैक्ट आंसर ये होना चाहिए, क्योंकि फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया जो है वो पत्तियों में ही होती है और आपको पता होगा कि जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है, प्रोसेस होती है, उसी के थ्रू जो है वो भोजन का निर्माण का कार्य पौधों में होता है। तो जो इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा, होगा मैन्युफैक्चर ऑफ फूड, ठीक है, यानी कि भोजन का निर्माण। अब ये आप जानिए कि जो एक्सचेंज ऑफ गैसेज है ये किसके थ्रू होता है, तो ये किसके थ्रू होता है, स्टोमेटा के थ्रू होता है, ठीक है, ये भी आपको जानना जरूरी है। अब हम अपने अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि study of fruits is called, फलों के अध्ययन को क्या कहते हैं। तो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है एम्ब्रियोलॉजी, पैलिनोलॉजी, पोमोलॉजी, मॉर्फोलॉजी। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, पोमोलॉजी, ठीक है। जो फल का अध्ययन होता है यानी फलों के अध्ययन को क्या कहते हैं हम, पोमोलॉजी कहते हैं, ठीक है, ये बिल्कुल आपको क्लियर हुआ। अब देखिए ये आपको जानना जरूरी है कि एम्ब्रियोलॉजी क्या होता है। तो देखिए जो फॉर्मेशन होता है या कह लें ग्रोथ और as well as development of जो एम्ब्रियो होता है उसकी जो एक स्टडी होती है, यानी हम यूँ कहें कि study of formation, growth, development of embryo is known as embryology, यानी कि भ्रूण का जो विकास होता है, उसकी जो वृद्धि होती है, उसका जो अध्ययन होता है उसको हम क्या कहते हैं, भ्रूण विज्ञान कहते हैं। उसी के साथ साथ आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन दिख रहा होगा, ये ऑप्शन में है पैलिनोलॉजी। अब पैलिनोलॉजी क्या होता है, स्टडी ऑफ पॉलन ग्रेन्स। आप देखे होंगे प्लांट्स में पॉलन ग्रेन्स को बहुत बेहतर तरीके से, उनकी जो स्टडी होती है वो क्या होती है, पैलिनोलॉजी। और उसी के साथ साथ एक और ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, ये ऑप्शन में है मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी किसको कहते हैं, इसको आकृति विज्ञान कहते हैं। आपको यहाँ पे दिख भी रहा होगा स्क्रीन पे। और ये जो होती है स्टडी ऑफ वर्ड स्ट्रक्चर, यानी कि वर्ड की संरचनाओं का जो अध्ययन होता है, यानी स्टडी ऑफ वर्ड स्ट्रक्चर क्या हुआ, मॉर्फोलॉजी हुआ। ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि जियोमॉर्फोलॉजी जो है वो किसका अध्ययन होता है। आपको क्या बताना है, यहाँ पे मॉर्फोलॉजी आपको दिख रहा है, इसी में आप ऐड कर दीजिए जियो, ठीक है, आप यहाँ पे जियो ऐड कर दीजिए, उसके बाद मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि जियो मॉर्फोलॉजी जो है वो किसका अध्ययन होता है। हम आगे चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है blood groups were discovered by. हमसे प्रश्न यह कह रहा है कि रक्त समूहों की खोज किसके द्वारा की गई। तो रक्त समूहों की खोज जो है वो लैंडस्टीनर द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी, लैंडस्टीनर के द्वारा। ये कब किया गया था, तो ये 1901 में किया गया था, ठीक है, 1901 में इसका जो है वो खोज किया गया था। ये आपको जानना बिल्कुल भी ज़रूरी है। अब इससे आगे हम चलते हैं और भी फैक्ट्स देख लेते हैं अदर ऑप्शन से रिलेटेड। तो यहाँ पे आपके रॉबर्ट कोच हैं, ठीक है, तो रॉबर्ट कोच जो है वो किस लिए फेमस हैं, ये आपको जानना ज़रूरी है। रॉबर्ट कोच ने जो है वो बैक्टीरिया का खोज किया था, जिस बैक्टीरिया के कारण जो है वो टीबी होता है, यानी कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जो है उसकी खोज कहें तो वो किसने की थी, तो वो रॉबर्ट कोच ने किया था। कब किया था, तो 1882 में। कब किया था इन्होंने, 1882 में किया था, ठीक है। और इसी के साथ साथ 1883 में इन्होंने क्या किया था आपको ये भी जानना जरूरी है। कॉलेरा जो है वो विब्रियो कॉलेराई से होता है, किस वायरस से होता है, सॉरी बैक्टीरिया से होता है, तो वो होता है विब्रियो कॉलेराई से होता है। तो उसकी खोज भी रॉबर्ट कोच ने की थी और कब की थी, तो वो 1883 में की थी उन्होंने, ठीक है। तो 1882 में उन्होंने माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस की खोज की और 1883 में उन्होंने किसकी खोज की थी, तो वो खोज की थी आपकी कॉलेरा की जो बैक्टीरिया है, यानी कि विब्रियो कॉलेराई की खोज की थी। ये सारे फैक्ट आपको क्लियर हुए होंगे। इसी के साथ साथ हम आगे देखते हैं विलियम हार्वे के बारे में। तो विलियम हार्वे ने जो ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम है इसकी खोज किसने की थी, तो विलियम हार्वे ने की थी, यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम की खोज किसने की थी, तो इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा आपका, विलियम हार्वे होगा। तो ये सारे फैक्ट आपको बिल्कुल जान के रखने हैं। हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Blood group that contains antigen A and B. देखिए सिंपल सा प्रश्न ये पूछ रहा है कि वह रक्त समूह कौन सा होगा जिसमें एंटीजन ए एंड बी होता है। तो सीधे सीधे आपको स्क्रीन पे एक ऑप्शन दिख रहा है ए बी करके, और यही आंसर जो आपका एग्जैक्ट है, क्योंकि यहाँ पे ए भी है और बी भी है, यानी दोनों जो है आपके ऑप्शन में मिल रहे हैं। एंटीजन ए की बात की जा रही है और एंटीजन बी की, और यही एक ऑप्शन है जिसमें एंटीजन दोनों दिख रहे हैं, ए और बी। अब जैसे मान लीजिए आपके जो भी ब्लड ग्रुप होता है, जब आप हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं या फिर कोई भी इंसान एडमिट होता है, तो उसके अकॉर्डिंग ब्लड ग्रुप की ज़रूरत पड़ती है कि कौन किसके लिए ज़रूरत है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए किसी के पास बी ब्लड ग्रुप की ज़रूरत है तो आप उसको कोई और ब्लड ग्रुप नहीं दे सकते हैं। तो कहीं ना कहीं यही सारे फैक्टर्स देख करके और किसी को भी ब्लड डोनेट किया जाता है या फिर ब्लड उसको चढ़ाया जाता है। हम आप अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है life of RBCs in human blood is of. मानव रक्त में आरबीसी का जीवन होता है तो ये कितने दिन का होता है, 30 दिन का, 60 दिन का, 120 दिन या 15 दिन। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका क्या हो जाएगा, 120 दिन। कितने दिन का होता है वो, 120 दिन का होता है। अब डब्ल्यूबीसी की जो औसत कह लें कि जीवन होता है वो कितने दिन का होता है, 13 से 20 दिन, या कहीं कहीं आपको 12 से 20 दिन भी आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो आप दोनों फैक्ट्स बिल्कुल याद करके रखेंगे, या 13 से 20 दिन या फिर 12 से 20 दिन आपको देखने को मिलेगा। हम अपने अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। The volume of blood present in adult human is, वयस्क मानव में रक्त की मात्रा होती है, तो ये मात्रा कितनी होती है तो ये भी आपको जानना जरूरी है। देखिए हो, एक्चुअली होता तो है 5 टू 6, ठीक है, 5 टू 6 लीटर्स होता है, बट ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका 5 लीटर जो है वो एग्जैक्ट आंसर होना चाहिए, ठीक है। ये आपको फैक्ट बिल्कुल जान के रखना है। ये सारे फैक्ट रहे। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन होगा In plants which one of the following gases is released during photosynthesis. पौधों में प्रकाश संश्लेषण के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी गैस निकलती है? तो वो कौन सी गैस निकलती है आप सबको पता होगा, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। इसका एग्जैक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो यूज़ करता है प्लांट, और निकलता क्या है वहाँ से? तो निकलता है ऑक्सीजन निकलता है। यानी प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रिया का जो आउटपुट होता है, कह लीजिए आउटकम होता है, वो क्या होता है? ऑक्सीजन होता है। पौधे जो है उसको कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करते हैं और बाद में एक्सहेल क्या करते हैं तो वो होता है ऑक्सीजन। उसी के साथ साथ और भी गैसेस का वहाँ पे अलग अलग रोल है, लेकिन पर्टिकुलरली दो गैसेस का बहुत यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल होता है। वहाँ पे वाटर का एक आपने पूरा फार्मूला पढ़ा होगा, आप उसको एक बार रिवाइज़ कर लेंगे। उसका बहुत बड़ा यहाँ एंट्रेंस पर्सपेक्टिव से आपका बहुत बड़ा रोल नहीं है, बट फिर भी आप उसको रिवाइज़ कर सकते हैं। जिसमें मैं अगर उसको प्रोनाउंस करूँ तो सी ऐसे करके है कि six C O two plus six H two O, और उसके बाद से फिर वो क्या बनता है, तो बनता है C six H twelve O six plus six O two बनता है। तो ये भी आपको जान के रखना है। हम आगे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है the largest gland in the human body is, यानी मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, यानी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, हमसे ये पूछा जा रहा है। तो जो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका क्या हो जाएगा, लीवर होगा। ठीक है, इसका एग्जैक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, लीवर। लीवर जो है वो सबसे बड़ा ग्लैंड है। अब देखिए ये भी आपको जानना जरूरी है कि यहाँ पे और भी ऑप्शन हैं। यहाँ पे पैनक्रियाज आपको दिख रहा है। अब पैनक्रियाज से कौन सी हार्मोन सिक्रेट होती है, तो वो हार्मोन है इंसुलिन और ग्लूकागोन। कौन सा हार्मोन है दो, इंसुलिन और ग्लूकागोन। ठीक है, और डायबिटीज़ में क्या होता है कि लोगों के इंसुलिन की लेवल या तो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है और बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो ये भी आपको जानना ज़रूरी है। और लीवर, लीवर से क्या सिक्रेट होता है आपका, बाइल जूस। ठीक है, आपको साइंस के मेंटर नेहा मैम ने बिल्कुल अच्छे से इसको पढ़ाया होगा। तो अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है major part of digestion is completed in, पाचन का अधिकांश भाग कहाँ पूरा होता है, ये हमसे प्रश्न पूछा जा रहा है। मुंह यानी माउथ में, पेट में, स्टमच में, या फिर आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में, छोटी आंत, या लार्ज इंटेस्टाइन यानी कि बड़ी आंत। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका, स्मॉल इंटेस्टाइन में आपका जो है वो डाइजेशन कंप्लीट होता है। और डाइजेशन स्टार्ट कहाँ से होता है, तो वो आपका होता है माउथ से स्टार्ट होता है। ठीक है, ये आपको बिल्कुल जानना जरूरी है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है rats are known to transmit the germs for, चूहों को कौन से रोगाणुओं को संचारित करने के लिए जाना जाता है? मलेरिया, टाइफाइड, प्लेग यानी प्लेग की बात की जा रही है, और लास्ट में आपका रेबीज़ यानी कि जो कुत्ते के काटने से रेबीज होता है उसके बारे में बात की जा रही है। तो देखिए इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा प्लेग। ठीक है, ये आपको जानना इसलिए ज़रूरी हो जाता है, इससे रिलेटेड एक और भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है। जब अहमदाबाद मिल स्ट्राइक होता है आपका, कब होता है वो? 1918 में, ठीक है। कब होता है आपका? 1918 में अहमदाबाद मिल स्ट्राइक होता है, जहाँ पे गांधी जी जाते हैं। तो वहाँ पे यही जो है चूहों के द्वारा जो फैलाया गया प्लेग था, वही उस टाइम वहाँ पे एक बीमारी फैली हुई थी। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर वो क्या होना चाहिए? प्लेग होना चाहिए, ठीक है। और रेबीज़ जो है वो कुत्तों के काटने से होता है, बाइट से होता है, और बाकी सारी डिटेल्स आपको पता होंगी। तो इसलिए जो है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि रैट्स जो है वो किस चीज़ के जो जर्म्स होते हैं उनको ट्रांसमिट करते हैं। तो इसका एग्जैक्ट आंसर आपका प्लेग होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, which country is purchasing BrahMos missile from India. हाल ही में कौन सा देश भारत से ब्रह्मोस मिसाइल खरीद रहा है? मालदीव, ब्राज़ील, फिलीपींस या लीबिया? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका क्या होगा? फिलीपींस। कौन ब्रह्मोस मिसाइल भारत से खरीद रहा है? तो वो है आपका फिलीपींस खरीद रहा है। अब फिलीपींस की राजधानी कहाँ पे है, यानी कि इसकी कैपिटल की बात की जा रही है तो इसकी कैपिटल है मनीला में, ठीक है। इसका कैपिटल कहाँ पे है? इसका कैपिटल मनीला में है। उसी के साथ साथ आप लीबिया की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो लीबिया की जो कैपिटल है वो कहाँ पे है? त्रिपोली, ठीक है। त्रिपोली जो है उसका कैपिटल है लीबिया की। अब इसके आगे हम बात करें अगर यहाँ पे मालदीव्स की, तो मालदीव्स की कैपिटल कहाँ पे है? माले में, ठीक है। मालदीव्स की कैपिटल कहाँ पे है? माले में है। और उसी के साथ साथ अगर हम बात करें यहाँ पे ब्राज़ील की, तो ब्राज़ील की राजधानी कहाँ है? ब्राज़ील की राजधानी ब्राज़ीलिया हो चुकी है। और ये कब चेंज की गई है ये भी आपको जानना ज़रूरी है। 2019 में चेंज किया गया है। इसके पहले रियो डी जेनेरियो में था इसकी राजधानी, यानी ब्राज़ील की कैपिटल पहले क्या थी? तो वो थी रियो डी जेनेरियो, लेकिन वर्तमान में 2019 में इसको बदल करके वो क्या कर दिया गया है? ब्राज़ीलिया कर दिया गया है। और उसके पीछे कारण यह था कि जो शहर रियो, रियो डी जेनेरियो था वो काफ़ी क्राउडेड हो चुका था, यानी ओवर क्राउडेड हो गया था। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और हमारा अगला क्वेश्चन है thirty seventh question, which country has discovered 140 million years old fossils of dinosaur. हाल ही में किस देश ने डायनासोर के 140 मिलियन साल पुराने अवसादों को खोजा है या अवशेषों को खोजा है? अवसादों नहीं होना चाहिए, अवशेष होना चाहिए यहाँ पे। और अवशेषों को खोजा है तो इसका एग्जैक्ट आंसर आपको बताना है। यहाँ पे चार ऑप्शंस दिख रहे हैं, डेनमार्क, रशिया, जर्मनी, अर्जेंटीना। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा आपका अर्जेंटीना। अब अर्जेंटीना से रिलेटेड फैक्ट्स देख लेते हैं, किसकी राजधानी कहाँ पे है? ब्यूनस आयर्स। और यहाँ पे एक फैक्ट और भी आता है कि आपने एक फुटबॉलर का नाम सुना होगा और उस फुटबॉलर का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। उनके, उनसे रिलेटेड मैं आपको फैक्ट्स बता देता हूँ कि वो फर्स्ट ट्रांसजेंडर फीमेल हैं, यानी कि अर्जेंटीना की टीम में खेलने वाली वो फर्स्ट ट्रांसजेंडर फीमेल हैं जिन्होंने फुटबॉल चैम्पियनशिप में पार्टिसिपेट किया था। उनका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अब हम चलते हैं अपने दूसरे ऑप्शंस की तरफ। हमारे यहाँ डेनमार्क है, यहाँ पे आपको ऑप्शन में दिख रहा है, और डेनमार्क की कैपिटल कहाँ पे है? कोपेनहेगन में है, ठीक है। कोपेनहेगन जो है वो डेनमार्क की कैपिटल है। रशिया की बात की जाए तो रशिया का कैपिटल कहाँ पे है? वो मॉस्को में है, ये आप सबको पता होगा। उसी के साथ साथ हम जर्मनी की बात करें, जर्मनी का कैपिटल कहाँ पे है? तो इसकी कैपिटल कहाँ पे है? बर्लिन में है, ठीक है। बर्लिन में जो है इसका कैपिटल है। किसकी कैपिटल की बात की जा रही है यहाँ पे? जर्मनी की। तो ये सारे फैक्ट्स रहे। अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, which state government has launch the biggest budget in the states category till now. हाल ही में किस राज्य सरकार ने अब तक का सबसे बड़ा बजट पेश किया है? ये सारे जो क्वेश्चंस हैं ये हम करंट अफेयर्स के सेक्शन के क्वेश्चन हैं, हम वही डिस्कस कर रहे हैं। तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि करंट अफेयर्स के सेक्शन कैसे डील करेंगे कैसे नहीं। तो आप बस ध्यान से सुनिए और समझिए चीज़ों को, आपको चीज़ें धीरे धीरे आराम से क्लियर होती रहेंगी। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश का जो बजट आया हुआ है वो कितने का है ये भी आपको जानना ज़रूरी है। वो जो 2022 में बजट पेश किया गया, सॉरी 2021 में बजट पेश किया गया है फरवरी महीने में, 22 फरवरी 2021 को बजट पेश किया गया, ये कितने का है? 5.5 लाख करोड़ का, यानी कि 5.5 लाख करोड़ का बजट जो है वो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पेश किया गया है। और इस बजट को किसने पेश किया है? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं यानी वित्त मंत्री हैं सुरेश खन्ना जी ने इसको पेश किया हुआ है। ये आपको जानना ज़रूरी है। इसके पहले जो है सबसे बड़ा बजट जो है राज्य का किसका हुआ करता था? तो वो गुजरात का हुआ करता था। और वर्तमान में इस वर्ष गुजरात का जो बजट है वो 2.27 लाख करोड़ का है। इसी के साथ साथ और भी फैक्ट्स देख लेते हैं। यूपी के वर्तमान में सीएम कौन है ये आपको पता होगा, योगी आदित्यनाथ जी हैं। उसी के साथ साथ यहाँ की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल जी हैं। अब हम कुछ और भी ऑप्शंस देख लेते हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शन में हरियाणा दिख रहा होगा। अब हरियाणा के वर्तमान में आपके चीफ मिनिस्टर कौन हैं? तो वो मनोहर लाल खट्टर हैं। कौन है? मनोहर लाल खट्टर हैं। और वहाँ के जो गवर्नर हैं वो कौन है? बंडारू दत्तात्रेय हैं, ठीक है। बंडारू दत्तात्रेय जो है वहाँ के क्या हैं? गवर्नर हैं, ठीक है। और उसी के साथ साथ हम गुजरात की बात करें तो गुजरात के वर्तमान में सीएम कौन है? मुख्यमंत्री हैं आपके विजय रूपानी जी। कौन है? विजय रूपानी जी। और इसी के साथ साथ वहाँ के आपको ये बताना है कि गवर्नर कौन है, तो गवर्नर हैं आपके आचार्य देवव्रत। गवर्नर कौन है वहाँ के? आचार्य देवव्रत। उसी के साथ साथ हम बात करते हैं महाराष्ट्र के। अब महाराष्ट्र के वर्तमान में हमारे मुख्यमंत्री कह लें या चीफ मिनिस्टर कहें इंग्लिश में, तो वो कौन है? तो श्री उद्धव ठाकरे जी हैं, ठीक है। वो कौन है? उद्धव ठाकरे। जब बात करी जाएगी कि राज्यपाल कौन है महाराष्ट्र का वर्तमान में, तो वो है भगत सिंह कोश्यारी, ठीक है। कौन है? भगत सिंह कोश्यारी, ठीक है, भगत सिंह कोश्यारी, बी एस के करके आप याद करके रख सकते हैं, बी एस के यानी भगत सिंह कोश्यारी जो है वहाँ के वर्तमान में गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं। हम अपने अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। हमारा आज का उनतालीसवां प्रश्न है, इस सीरीज़ का उनतालीसवां प्रश्न है, India's first fire park has been built in which state? Bharat का पहला फायर पार्क किस राज्य में बनाया गया है? पहले हम ये जान लेते हैं फायर पार्क होता क्या है। जैसे मान लीजिए बड़े बड़े बिल्डिंग्स में आग लगती होगी, आप सबने सुना होगा, और इसी सब चीज़ों को रोकने के लिए, इसमें कमी लाने के लिए फायर पार्क्स जो है वो बनाए गए हैं, ताकि लोगों में फायर अगर कहीं आग लग जाए तो उसके प्रति अवेयरनेस हो सके। ये सारी चीज़ों के लिए ही फायर पार्क का निर्माण किया गया है। और ये किस राज्य में किया गया है, तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है, मैं आपको पहले ये बताऊंगा कि उस राज्य के जो मुख्यमंत्री हैं वो कौन हैं, नवीन पटनायक जी हैं। उस राज्य के मुख्यमंत्री कौन हैं, नवीन पटनायक हैं। तो मुझे उम्मीद है कि अब आपको पता चल गया होगा वो राज्य कौन सा है। तो वो राज्य कौन सा है, वो राज्य है आपका है उड़ीसा, ठीक है। वो कौन सा राज्य है आपका, उड़ीसा है। अब इससे आगे फैक्ट ये देख लीजिए कि उस राज्य के वर्तमान में गवर्नर कौन है। वर्तमान में गवर्नर कौन है, तो वो हैं आपके गणेशी लाल, ठीक है। गणेशी लाल जी जो है वहाँ के वर्तमान में गवर्नर हैं। कहाँ के, उड़ीसा के। यानी राज्यपाल जो है कौन है, गणेशी लाल जी हैं। और इसी के साथ साथ और भी ऑप्शंस हमारे दिए हुए हैं, उनसे रिलेटेड फैक्ट्स को हम देख लेते हैं। गुजरात के बारे में अभी हमने डिस्कस किया पिछले क्वेश्चन में। हम यहाँ पे ये देखते हैं तमिलनाडु के बारे में। तमिलनाडु के वर्तमान में जो चीफ मिनिस्टर हैं या मुख्यमंत्री कह लें आप, तो एम के स्टालिन हैं, ठीक है। और वहाँ के जो गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं, वह कौन है, तो वह हैं बनवारी लाल पुरोहित। कौन है, बनवारी लाल पुरोहित। इनका भी आप शॉर्ट फॉर्म में याद रख सकते हैं, बनवारी लाल पुरोहित, ठीक है, बी एल पी करके इनका नाम आप याद रख सकते हैं। ये वर्तमान में एट प्रेजेंट तमिलनाडु के ये गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं। इसी के साथ साथ हम बात करते हैं उड़ीसा के हमने डिस्कस कर लिया, गुजरात का पिछले क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया, और तमिलनाडु को अभी हमने इस क्वेश्चन में डिस्कस कर लिया, और उत्तर प्रदेश भी ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया हुआ है। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और ये आज का हमारा इस वीडियो लेक्चर का ये लास्ट वीडियो है। और ये क्वेश्चन कह रहा है कि world's largest floating solar project is to be built in which of the following state. दुनिया की सबसे बड़ी तैरने वाली सौर परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य में बनाई जा रही है? ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं मध्य प्रदेश, राजस्थान, असम, गुजरात। तो जिसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो मैं पहले आपको बताऊंगा कि ये नर्मदा नदी पर बन रहा है। पहले आप ये नोट करेंगे किस नदी पर ये बन रहा है, तो ये आपका बन रहा है नर्मदा नदी पर। पहला फैक्ट हो गया इससे रिलेटेड। ये कितने वाट का बन रहा है तो ये भी आपको जानना जरूरी है। ये 600 वाट का बन रहा है, ठीक है, 600 मेगावाट का बन रहा है, ये आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। अब देखिए ये 600 मेगावाट का बन रहा है, ये भी आपने नोट कर लिया हुआ है। अब इतने फैक्ट के बाद आपको कुछ आइडिया लगा होगा कि ये कहाँ हो सकता है, ये किस डैम पे बन रहा है। तो उस डैम का नाम है ओमकारेश्वर डैम, ठीक है। ये किस डैम पे बन रहा है, तो इसका नाम है ओमकारेश्वर डैम, ठीक है। अब देखिए फाइनली मैं बताता हूँ आपको कि राज्य कौन सा है। I guess कि आपको पता चल गया होगा, अगर नहीं भी पता चला है तो वह राज्य है आपका मध्य प्रदेश राज्य। अब मध्य प्रदेश से रिलेटेड जो भी फैक्ट्स है वो देख लेते हैं। वर्तमान में वहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है आप सबको पता होगा, शिवराज सिंह चौहान जी जो है वहाँ के वर्तमान में सीएम हैं, मुख्यमंत्री हैं। अब वहाँ के वर्तमान में एट प्रेजेंट वहाँ के गवर्नर कौन है, राज्यपाल कौन है, तो राज्यपाल हैं वहाँ के मंगू भाई पटेल जी, ठीक है। वहाँ के कौन है, मंगू भाई पटेल जी जो हैं वहाँ के वर्तमान में, वो वहाँ के गवर्नर हैं। और इसी के साथ साथ कुछ और भी फैक्ट्स हैं, जैसे और स्टेट दिया हुआ है आपके पास, गुजरात का हमने डिस्कस कर लिया हुआ है, राजस्थान यहाँ पे आपको दिख रहा है। तो राजस्थान के वर्तमान में सीएम कौन है, तो वो हैं अशोक गहलोत जी। और इसी के साथ साथ एक फैक्ट और भी इम्पॉर्टेंट है कि वर्तमान में इसके गवर्नर कौन है, तो वो हैं कलराज मिश्रा जी, ठीक है। कौन है, कलराज मिश्रा जी। और इसी के साथ साथ आप यहाँ पे एक और ऑप्शन बचा हुआ है, वो है आसाम। तो आसाम के वर्तमान में सीएम कौन है, यानी मुख्यमंत्री कौन है, हेमंत विश्व शर्मा जी हैं। और गवर्नर कौन है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। मैं रिपीट कर रहा हूँ कि असम के वर्तमान में गवर्नर कौन है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो इस तरीके से हमने ये सारे क्वेश्चंस को डिस्कस किया हुआ है और I hope, मुझे आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगर आपको कोई भी सजेशन हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में उस बात को भी लिखिए कि आपकी ये सजेशन है, आपकी क्या इच्छाएँ हैं, क्या आपको और चाहिए या कैसे क्या और बेहतर किया जा सकता है। तो तब तक के लिए खुश रहिए, पढ़ते रहिए और तब तक बस जो पढ़ाई की प्रक्रिया है उसको जारी रखिए। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कल फिर मिलेंगे इसी टाइम।